नमस्कार मैं हूँ अभिशेक त्यागी एश्यकब 2022 को लेकर लगातार अपडेट हम आप तक पहुंचाते हैं अब ऐस अप 2022 को लेकर बहुत बड़ी ख़बर आई है एक बहुत बड़ा अपडेट आया है कि क्योंकि आप लोगों के जहन में लगातार यह सवाल है कि कहां होगा कैसे होगा कौन कहां करवाया जाएगा तमाम तरीके की बात यह 27 अगत से शुरू होने वाला है ज्यादा दिन इस अपके बचे होए नहीं है ऐसे में एश्यं किर्केट कांशिल से बड़ा अफैसला सुनाया है मतलब यह बात साफ कर दिया कि कहां शकप अब होगा यूए और भारत को विकल्प के तोर पर देखा जा रहा था लेकिन क्योंकि जिस वक्त खेला जाना है भारत में उस वक्त मैदान सही नहीं है क्योंकि बारिश बहुत होगी उन बातों को देखते वे गाउली ने इस बात के अंदेशा भी जताया था उसका नहीं करवा सकते कि मैच में बाधा बनेगी बारिश लेकिन उसके बाद में साफ हो चुका है कि एश्यकाप उम्मीद है कि टीम इंडिया जो 2020 विश्व कप्ता उसका बदला एशा कप में टीम इंडिया लेगी और हर किसी को इस मैच का बेसबरी से इंतिजार है लेकिन एशा कप के ऊपर जो संकट के बादल मन रहे थी वो अब छट गए है साफ हो चुका है कि अब यूए में खेला जा भारत में होने की उम्मीद थी लेकिन मोसम की वज़े से क्योंकि बारिश होगी बारिश का मोसम है इसलिए मांसून की वज़े से यह यूए में पहुंचाया गया तो आपका इस अच्छा विकल्प माना जाता हमेशा ही एशन कंट्रीज के लिए तो आपका इस वेन्यू पर क्या कहना है कमेंट करके जुरूर बतेएगा वीडियो चलेगे तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा